एकदम हटके और टेस्टी चिकन ग्रेवी अगर आप सीखना चाहते हैं तो इस वीडियो को पूरा देखे कर देखे। यहाँ सूस्टा सकी थैंसे, आमने केबा साबेर, है कि तूसे शक्र CAP, है यह लुक्स का घला है, प mature है ऑलेँिंट फिर्स हैॉ यह पर वो इस फूड बोड़ा करें निया थे इचिन का पेषाइप डिपार बेटके देख लेकिन काफी पहला थे उसे प्लूपने तो चलो ब्लूपने लिए अपने लिया जो प्रिप्टा दोगें अपर आप दोस्ते इंडिया के बार बैटके देख रहें तो चलो सबसे प और हम न दे नहीं डर च्र्ज?ज इसाओ में कैसा जी राए राइ टीड का सा जी रा डाला है यास टेज कर दिया है अमारे करम मशाले अーー अर इसमें भी आगे घड़े मसाले हैं. एक हार आइट्ब प्रय लिए काम ही रहे तो चल जाएगा। अजया झाले जी हम सबसे पहले का बना रहे है है। बेस गरिवी बनारे हैं। बेस गरिवी गरिया। नंजाली का भीज करी वाषा जो चुछा आजा अगा अजिए अजा आज़ा अगरेंगे अगरेंगे हैं जो कि यूपने पहले जुलेंगे चुलेंग में किया हूआ है जो कि बढ़ी बढ़ी आ रही है तो काफी देर गुंदने के बाद भी बरिट्सा बन गया है ब्राउनिंग आगे है आप एम इस प्राइड करेंगे जो लें टमाता दो ते चार ग्रीन चिली ग्रीन चिली आपको जितना तीखा ची उचे जासे तनीची जए शाया मिल टौण की अद़ी आपको टौण नाल होने दख मूणना दा आपको मसालो के साथ लें अब अब क्या अट कर रहे शग्री में जाराएं पर अब बनारे चिकन गंचा ली आप मिक्सर में डालना है पानी हलका सा डालना है और इसे अब ग्राइंड करेंगे और यह पेस्ट कुछ ऐसा हो जाएगा स्टेप 1 कंप्लीट हो गया है जिसमें बेज ग्रेवी बन गई है गंशा लेगी और अब गंबीत सिंग्जी क्या बता रहे हैं मैंने जो चिकन हमने लिए डाय से तीन सो ग्राम चिकन ले रखाया है और मैंने लेशन के लिए सबसे पहले इसमें डालिंगा में सॉल्ट यौके करें लेशन कमें डालने हैं अच्छ नुक करना है इसको तो मियाँ ट्रीस निए उट्प करने बाद कुछ देर रखना होगा के सिधा इस प्रैकर में उटना गंटी पुछ देर ना परैकर कॉन्ट गंटे घंड़ आधा अधा गंटा इसको रखना जितना अच्छा तो गंबीर जी इसको आदे गंटा मैरिनेट करना है और उसके बाद फिर आपको हलका सा फ्राइब करेंगे जिए आदा गंटा तो हम भीट नी कर सकते क्योंकि अधा गंटा मैरिनेट करने के बाद यह चिकन कुछ ऐसा हो जाएगा जहां पर हमने बेज ग्रेवी बता दिया स् हम स्टेप 3 के और बनने वाले है चिकन घंसाली जी हां गंगु भाई काट्या वाड़ी में थी आलिया भड डिरेक्टेड बाई संजे लीला बंसाली एंड यहां पर अब बना रहे हैं चिकन घंसाली येस चलिए आपके फिवरेट क्रिकेटर कॉन है गतंग अमीर सजिन जं पिला है जीरा जू specially है यहां का आफू पेस्ट चिंजर गार्लिक पेस्ट चिनजर गारलिक पेस्ट यह ओं फेस्ट दूरा यह वहां कर गया पॉर्डर दे सकते हैं एड्रेस भी दिखाई दे रहा है आपको पूर मंगलोज महाडा में है यह लोग डबल एट सेवन नाइन फॉर नाइन फाइफ दिरो सेवें टू सपोर्ट यह लोकल रेस्टरांट्स और यह आपने अच्छी तरीकी से भून दिया है और यह ग् कि एक कीमा पालक है कि पहले से बाइल किया हुआ है तो एक बड़ा चमशी आपके डाल रहा है आच यह जो आपने फ्राइगी अच्छिक लाल रंग भी आ ग्रीन भी आग्या वाथ है क्या बात है और एक प्लीट में ऐसे यहां पर कितने पीस आ जाते हैं पांच पीस आज और कितने का है गंशाली यह अपना है फूसिची है फूसिटी नॉट बाद है और इस भी अच्छे काच है आपके ग्रीन और रेड दोनों आ गया गया तो यह तो बड़ा टेंप्टिंग लग रहा है और अब क्या कर रहे है तो इसमें काजू के इस्टेट होगा आपके अच् बहुत ही सूपफ कलर लागे इसमें ग्रीन आ गया रेड आ गया है और अब यह काजू के से वाइट क्रीमी होगे है यह हमारा गंशालियो आप इसमें आ रहा है अल्का सा पानी आप चाहे तो जिसमें चिकन बोईल के है वो पानी भी यूज़ कर से किस्टाइब ग्रेवी ने तयार किया हा है अचा यह यह बाकी है और राइट तो बहुत ही शाही और अलग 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 आ गया अब यह पीला रंग अगया आप कोई भी गरम मसाला यूज़ कर सकते हैं यहां पर यह और यह रिखिए और क्रीम चिड़की जारी है और दाला जा रहा है धनिया हला धनिया तो भई फाइनली हमारा चिकन घंसाली रेडी हो गया येस सबर का फल मीठा होता है वैसे ही सबर का चिकन भी बहुत ही टेस्टी है यू रेसिपी है नई रेसिपी सीखी है बडर चिकन और चिकन टिक का मसाला को कर दीजे बाइबाइबाइब और इस चिकन घंसाली को करिए हेलो हाई और इन सभी को भी हेलो हाई करते हैं थैंक्यू करते हैं गाइस दू थैंक दी इंटाइर टीम फूड विला फो शेरिंग दे रेसिपी इंद्या बिजी आज हाँ स्माइल कर लो यार तब हाथ दिखा दो यार क्या बात है पूरी टीम को थैंक यू आ करें आ करिये आ आ आ आ मैं खाले ता हूँ क्या मारिनेट की है क्या मसाली का फ्लीवर जा रहे है चिकिन कौल का फ्राइ किया था पालक का इसमें लगा है तड़का और फिर उसके बाद वो जो बेज ग्रेवी है वो भी बहुत ही बढ़िया थी इस डिफरेंट इस वेरी टीश्टी आपको अगर संजे लीला बंशाली पसंदे तो यह घंशाली भी पसंद होगा मतब संजे लीला बंशाली लाजदन लाइफ फिल्म में बनाते है इसलिए और यह भी एक लाजदन लाइफ डिश है इसमें बहुत कुछ आ गया मशाले आ क्रीम आ गया काजू आ गया मज़ेदा है हाँ हाँ है इस बड़े वाट के साथ एक चीज़ कहना जाओंगा ज़रूर रस रशीपी को ट्राइब करियेंगा ना बहुत ही बढ़िया है मज़ेदार एक्सपीडियेंस है इस चिकन गंचाली इस डिफरेंट एंड या इस चानल इस बड़ेंगा ज़रूर शेर करियेगा चानल का टेक केर करियेगा पेरे साथ इंसका पेरेंगा